दोस्तों ऑपरेटर कितना एक्टिव है इस समय मार्केट में, ये आप इस चीज से अंदाजा लगा सकते हैं कि आज की पूरी तेजी जो पूरा मार्केट देखिएगा थोड़ा थोड़ा करके ऊपर बढ़ रहा था, वो एक झटके में देखिएगा लास्ट में एकदम बिल्कुल देखिएगा मंदी में बदल गई। Nifty बैंक में 400 से 500 पॉइंट की गिरावट देखने को मिली और Nifty 50 तो क्लोज हुआ 23,000 के नीचे, जो कि एक्सपेक्टेशन नहीं थी। आने वाले दिन और डिफिकल्ट होने वाले हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं क्योंकि इस तरीके का मोमेंटम लास्ट में एक्सपेक्टेड नहीं है। और ऐसे में अगर आप दिन में दिन के दौरान 11-12 बजे तक प्रॉफिट बना भी लेते हैं और कहीं गलती से आप 1:30 बजे के बाद ट्रेडिंग करते हैं तो हो सकता है आप प्रॉफिट प्लस कैपिटल दोनों गवा बैठे। तो इसलिए कह रहे हैं कि विदाउट स्टॉप लॉस तो वर्क करना ही नहीं है। विदाउट स्टॉप लॉस अगर वर्क करेंगे तो एनी टाइम आप देखिएगा स्टक हो सकते हैं किसी भी चीज में। तो इसलिए कैसे वर्क करना है, कहां पे वर्क करना है, ये बताऊंगा, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। मॉर्निंग में sell on rise strategy work की, प्रॉफिट लीजिए, एग्जिट हुई है। उसके बाद मार्केट कितना भी स्ट्रेच होके कहीं पे भी जा रहा है, डजेंट मैटर। क्योंकि आप देख सकते हैं गोल्ड में तेजी आ चुकी है। अब आप देखेंगे गोल्ड लगातार पीक पे है, बॉन्ड भी पीक पे है, फिर अगर आप देखेंगे क्रिप्टो भी पीक पे है, तो it is not at all possible. और आपको ये भी पता होना चाहिए कि मार्केट कहीं ना कहीं अचानक से सेट ऑफ होगा, यानी कि अचानक से आपको पेन देगा, क्योंकि अभी 4 जून से पहले काफी दिन है और काफी volatility with news with data market के पास आना बाकी है। तो आप देख सकते हैं गोल्ड में लगातार तेजी है। फिर अगर आप देखेंगे तो सिल्वर में कितनी तेजी आपके सामने है, 2% की, यानी कि सिल्वर कंटिन्यू तेज आपको देखने को मिल रहा है। कॉपर में भी तेजी है 1% की, और यहाँ पे क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस, ब्रेंट ऑयल तीनों यहाँ पे तेज हुए, यानी कमोडिटी मार्केट अगर आपका तेज हो रहा है इसका मतलब ये फेड के लिए अच्छी बात नहीं है। ये आपको हमेशा याद रखना है कि अगर कमोडिटी मार्केट बढ़िया हो रहा है इसका मतलब या तो कोई फियर है मार्केट को थोड़ा बहुत, और या तो इन्फ्लेशन पे इंपैक्ट है। तो ये दोनों चीजें कमोडिटी मार्केट से ही आती हैं। कमोडिटी मार्केट प्लस अपना मार्केट अगर अप हो तो it means आप कहीं पे भी ट्रैप हो सकते हो। तो कॉशियस होके स्टॉप लॉस के बिना वर्क ना करिएगा, क्योंकि आज जो लेवल देने जा रहा हूं वो लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके नीचे कहीं पे भी मार्केट ट्रेड होगा आपको अलर्ट हो जाना है। बाकी आप कॉल ऊपर की तरफ बाय कर सकते हो, कॉल पे वर्क कर सकते हो, डजेंट मैटर। तो आगे बढ़ेंगे।
तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो हमारी करेंसी बहुत अच्छी पोजीशन में आ गई थी 83 के लेवल पे, वहां से 0.128 का जंप आया है, यानी कि लो लगाया है, यानी कि 0.128 विद इन डे, यानी मंडे भर में ही आपको देख सकते हैं 83 के आसपास आ गई थी। काफ़ी अच्छी रिकवरी हुई थी हमारी करेंसी में, बट वो रिकवरी पूरी तरीके से ख़त्म हो चुकी है आफ्टर the data. और बॉन्ड मार्केट अगर आप देखेंगे तो एज सच कोई बड़ा पेन अभी तक बॉन्ड मार्केट पे नहीं आ रहा। यूएस बॉन्ड मार्केट में अगर बड़ा पेन आएगा then after that कुछ पॉसिबल है। कल डेटा आना है सीबी कंज्यूमर का, आपको पता है वो एक तरीके का इन्फ्लेशन का ही डेटा आता है। अगर ये अच्छा आ गया तो बॉन्ड मार्केट जंप हो जाएगा, और अगर ये खराब आ गया तो बॉन्ड मार्केट क्रैश हो जाएगा। इसके बेसिस पे ग्लोबल मार्केट कल रिएक्ट करेंगे, नर्वसनेस भी देखने को मिल सकती है। इंडिया का बॉन्ड मार्केट तो अगर मगर है, टू ईयर बॉन्ड मार्केट सात के ऊपर फिर से आ चुका है, जो कल सात के नीचे था, तो ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। फिर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे अदर बॉन्ड मार्केट अगर आप चेकआउट करेंगे तो उनमें भी कोई एज सच बिग पेन देखने को नहीं मिल रहा है। और आज जितनी भी निकाय में तेजी है 112 पॉइंट, हैंडसेंग में 228 पॉइंट, वो उतनी तेजी हमने भी stock market में देख ली है। तो सबसे बड़ा मुद्दा क्या है कि लेवल पे वर्क करना है, लेवल सब कुछ है समय। अगर आप देखेंगे तो आपके लिए 49,000 का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक Nifty बैंक इसके नीचे ट्रेड नहीं होगा कोई बड़ा पैनिक नहीं है, और अगर इसके नीचे ट्रेड होने लगा तो 300 पॉइंट कम से कम आपको मिलेंगे नीचे की तरफ। अब बात करते हैं, जैसे ही देखेगा उनचास तीन सौ अस्सी का लेवल तोड़ेगा Nifty बैंक तो फिर आपको उनचास पाँच सौ के लिए ट्रेड करना है, और उसके बाद उनचास छह सौ साठ के लेवल के लिए ट्रेड करना है। ये आपको दिमाग में एकदम रखना है। आगे बात करेंगे Nifty में। Nifty में जब तक देखिएगा आपको कहीं से भी बाईस हजार देखिएगा आठ सौ चालीस का लेवल नहीं टूट रहा है तब तक कोई दिक्कत नहीं है। 22,840 का लेवल टूटा, 150 पॉइंट मिलेंगे Nifty में। और अगर 23,000 का लेवल टूटा तो आपको 23,000 देखिएगा पहला तो टारगेट होना चाहिए 23,080 और दूसरा टारगेट होना चाहिए 23,140। तो इन पर्टिकुलर लेवल पे फोकस करना है। राम राम।